अलो गैस वेल्गम बैक तो आर यूट्यूब चैनल तो इस वीडियो के अंदर हम डिसकस करेंगे क्लास एड का मैथ संसियाटी चैप्टर नमबर फॉर डेटा हैंडिंग जिसकी एक्साइज 4.2 का क्वेशन नमबर सिक्स्त है हमारे पास find the probability of the events given in question number 2. Question 2 आपको देखना है question 2 की आपको क्या निकालनी है एक तरसे जो भी event वहाँ पर happen हो रहे हैं उनकी probability आपको यहाँ पर find करनी है. तो question 2 मैंने आपके यहाँ पर रखा है question 2 था हमारा when a die is thrown, list the outcomes of an event of getting a prime number और not a prime number तो वहाँ पर question number 2 के अंदर अपने outcomes बतायते हैं, कौन-कौन से prime numbers के और not a prime numbers के लेकिन यहाँ पर आपको क्या बतानी, probability find करनी है. तो देखी when a die, जब एक die को throw करोगे तो कौन-कौन से outcomes आपको देखने को मिलेंगे, तो जब किसी dice को आप throw करोगे तो हो सकता है आपका 1i, 2i, 3i, 4i, 5, 5, 6i, क्या 7 आता है नहीं, तो यह आपके outcomes आपको देखने को मिलते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, dice में यही देखने को मिलता है, तो total number और outcomes कितने होते हैं, आपर 6 होते हैं जिसके अंदर इसने बोला था कि अब prime number आने के आपको बता नहीं है probability, तो prime numbers आने के outcomes पहले तो यह बताइए, prime numbers आने के outcomes कौन कौन से होंगे, तो जो prime numbers होता है, ना तो 1 prime होता है, ना composite होता है जो prime numbers start होते हैं, वो 2 से होते हैं, तो 2 एक prime number है, 3 भी एक prime number है, और 5 हमारा एक prime number है, तो ये 3 prime numbers हो गए, तो इसने पूछा है कि a number, a prime number आने की priority आपको बतानी है, तो prime numbers कितने है, 2, 3, 5, मतलब 1, 2, 3, 3 prime numbers है, divided by total number of outcomes, total number of outcomes कितने हैं आपर, total number of outcomes है 6, तो favorable outcomes divided by total number of outcomes formula होता है तो हमारा जो probability बनेगा वो क्या बनेगा उपर तो हम लिखेंगे 3, 3 outcomes है divided by total number of outcomes नीचे 6 आएगा तो 3 by 6 is equals to 1 by clear है हमने लिखा total number of outcomes 6 है और जो prime numbers की probability बनेगी prime numbers की outcomes जो होंगे वो कितने होंगे number of outcomes of getting a prime number वो 3 मैं आपको बता जिया 3 कैसे 2, 3 और 5 इसलिए 3 तरी कैसे बनाएगी चलिए second part है not a prime number prime number ना आने की probability तो prime number ना आने की probability में कौन कौन से numbers को आप लोगे तो आपका number आएगा एक तो 1, एक आएगा आएगा आपका 4 और एक आपका आएगा 6 क्योंकि 2, 3 और 5 तो prime number थे तो 2, 3, 5 को छोड़के बागी बचे कौन से 1, 4 और 6 तो total जो हमारे favorable outcomes होंगे वो 3 होंगे और divided by total number of outcomes कितने है 6 है तो फिर से priority हमारी क्या बनेगी 1 बाए क्लियर है बत चलिए फिर second वाला पार्ट था हमारा इसी question number 2 में a number greater than 5 आने की priority तो देखी यहाँ पर फिर से मैं बना लेता हूँ यहाँ लिख लेता हूँ कौन कौन से आएगी हमारे outcomes 1, 2, 3, 4, 5, 6 यह outcomes है हमारे तो इसके अंदर हम देख लेते हैं greater than 5 a number greater than 5 कौन सा number है only a की number है यहाँ पर 6 तो एक ही number है तो हम लिख सकते है only one है a number of outcomes of getting a number greater than 5 जो है वो 1 है वो divided by क्या होंगे total number of outcomes, total number of outcomes कितने है यहाँ पर 6 है 1, 2, 3, 4, 5, 6, total number of outcomes 6 है तो क्या बनेगी priority 1 by 6, favorable outcomes को उपर रखेंगे जो कि ता favorable outcomes greater than 5 अला जो कि one number है divided by total number of outcomes 6, clear है ऐसे आपको b part दियाव ग्रेटर देन 5 जो greater than 5 ना हों, तो greater than 5 में कौन नहीं आएगा आपका यह 6 नहीं आएगा, बागी कौन आएगा वन आएगा, 2 आएगा, 3 आएगा, 4 आएगा, 5 आएगा, ठीके 6 नहीं आएगा, इसने बोला रो टा ग्रेटर देन 5, 5 से बड़ा नहीं होना चीए, 5 के इक्यो चलेगा, इसने ऐसे नहीं बोला है कि 5 की equal भी नहीं चलेगा, इसने बोला है 5 के greater than नहीं होना चाहिए, तो हम कह सकते हैं 5 की equal चलेगा, बिल्कुल चलेगा और 5 से less than भी चलेगे, तो कौन-कौन से number आ जाएंगे हमारे, इसके अंदर 1 आ जाएगा, 2 आ जाएगा, 3 आ जाएग 6 यहाँ पर, यहाँ पर probability आपकी बनने वाली है, clear है, इस तरीके से आपको इन questions को solve करना होता है, तो उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आयोगी, अगर वीडियो पसंद आयोगी तो प्लीज लाइक कीजिए, शेर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लेजेगा, ब अपकमिंग वीडियो के notification आपको time to time मिलते रहे, thank you so much.